तो कैसे हो दोस्तों मैं आसा करता हूँ शांदा तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजोई कर रहे हो अपनी सेथ फैमिली और पड़ाई का जान काफी एचे से रख रहे हो तो आज संडे संडे को फंडे बनाते हुए थोड़ा सा स्टडी डे भी बनाएंगे पर लेकिन आज का जो लेक्चर है वो स्टार्ट करेंगे फादस डे से जब मैं देख रहा था फादस डे के बारे में तो मेरे सामने जो है अभी वो गाना आ गया दंगल मुवी का बापू सिहत के लिए तो तो हानी का रख है देखिए नोर्मली आप लोग ने देखा होगा जो पैरें यही मतलब डर लगता है kind of आप लोगों ने देखा होगा पर लेकिन आप लोग अगर नोर्मली देखेंगे चीजों को समझ के तो एक चीज आप लोग यहाँ पर समझ में आएगी कि वो चीज हमेशा आप लोग के फाइदे के लिए होती है ताकि लाइप में आप लोग डि वो उन से उपर जाये उनको खुसी होती है और माबाप अपने बच्चों को अपने से उपर ओधे पर देखना चाहते हैं तो उनको खुसी होती है यह यकिन वालो चाहिए लिख लो कहींपर इसके अलावा इस धर्ती पर कोई भी इंसान ऐसा नहीं होगा जो कि अगर उनसे आगे निकलो आप तो उनको पसंद आता है, कहीं नगे उनके मन में आप लोगो कुछ न कुछ ऐसी चीज़े जुरूर नजराएंगी, ठीक है, पर ये दो इंसान ऐसे हैं, जो हमेशा, आप लोगो नहीं कहते हैं कि एक तरीके से बिना कुछ एक अपना फाइदा सोचे भी हमे में घूमते हो, इससे पहले आप लोग अगर अपने माता पिता को ही रेस्पेक्ट देना स्टार्ट कर दे, तो आप लोगो मुझे नि लगता है कि किसी भी जगे आप लोगो जाना पड़ेगा, क्योंकि माता पिता का इस्थान जो है, इस जग में सबसे उपर माने जाता है पर लेकिन टीचर जो है, वो एक माता पिता, एक टीचर ही होते हैं, सबसे पहले टीचर जो होते हैं, माबाप होते हैं, फिर टीचर का नंबर आता है, तीसे नंबर पर रोल रहता है कि इस लिस्ट में भगवान, अल्ला गोड जिसको आप लोग बोलते हैं, वो आते हैं, य लिए parents को किसी भी चीज के साथ में आप लोग compare नहीं कर सकते हैं, तो एक तरीके से ये एक अच्छा मोगा है आज के दिन, अपने मम्मी पापस से बात कीजिए, निकि फादर से बात करनी है, बात करिये हैं और कोसिस क्या कीजिए, कि कम से कम daily अगर बात नहीं कर पा रहे हैं, तो alternate days पर बात करिये करिये, कोसिस कीजिए, अगर daily बात हो जा रहे हैं, तो और भी जादे बैटर है, पर लेकिन ये कैसी चीज़े हैं कि आज की दिन में जिसे social media आ गया है, हम लोग क्या रहते हैं, हम लोग चलो कोई नहीं यार, अपना चल रहा है, ठीक है, नोर्मली एक बैट के दो मिनट बाते करना, चीज़ों को सुनना, जिससे parents की age बढ़ती जाती है, उनको एक ऐसी feeling आती है अंदर से, कि हमारे साथ में बैट कर बात करें, ठीक है, अगर उनकी age जो है, 70 या फिर 80 के airfare में जा रहे हैं, तो अगर आप लोग किसी भी category में क्यों ना हो, आप आप लोग अपने parents के साथ में बात करिए, उनकी बाते सुनिये, आप उनकी बुन को बताईए, अपनी चीज़े share कीजे, काफी कुछ आप लोग को, उनकी के दित्मन की सान्ती मिलेगी, और इसी के साथ में उनको भी अच्छा लगएगा, ठीक है, तो I hope कि आप लोग समझे जो नहीं कहते हैं कि एक दिक्कते बढ़ने वाली है, अब आप लोग बताईए, चलिए को नहीं है, इतना बोल दिया, आप लोग समझे किसके बारे में बात कर रहो हूँ, आज एक की न्यूस्पेपर से दो किलिफ हैं यहाँ पर यहें, जो मुझे रिलडी में सोचने के ल आ रही है, प्रोलम आ रही है, किसकी लाइफ में दिक्कते नहीं होती है, उन्हें उसका बुडर मोई का डायलोग में होती है, जिन्दगी का दूसरा नाम ही प्रोलम है, तो वही बात है कि जिन्दगी का दूसरा नाम प्रोलम है, पर लेकिन इंसान है इसे लिए कि आप लो लगे क्योंकि ये essential category में आगे auto जो थे हो तो बंद होगे कोई भारा आ जा नहीं रहा था अपर लेकिन ये सब खरीद रहे हैं तो इसके चलते इन्होंने alternative ढूंड लिया अपनी जिन्दगी को जीने का ठीक है तो एक तो ये इनसान है जिनको पता है कि हाँ कुछ ने कुछ खो इनको अपने परिवार को अपने बाबाभको पालने के लिए अपना सोचने का तरीका चेंज किया और लेकिन इन्होंने अपने काम करने का तरीकाaton प्हुली को भी बेज दो तो यार हर एक प्रोडम के कई सारे solution आप लोग को लग सकते हैं पर लेकिन आप लोग कौन सा follow कर है उसी से आप लोग की लाइब जो है वो सही डिरेक्शन में चलना है स्टार्ट होगी ठीक है आज मैंने आप लोग कुछ बाते बता दी एक कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्हों ने आज ही इंप्लिमेंट कर दी आज से यह अंसर परसनली मुझे काफी मोटिविशन मिला यहां पर इस चेज को देखा कि दिक्कत को देखने का नजरिया चेंज करो आप लोग को तुरंट सोलुशन मिलना स्टार्ट हो जाएगा आप लोग ही क्या रहे बताइए आप लोग आगे बात करें हाँ पर अभी बेसिकली बात की जा रही हाँ पर प्राइमिस्टर मोदी साब के दौरा जम्मो एन कासमीर के अंदर जो 14 यहाँ पर जो लिडर है पार्टी इसके उनको बुलाए गया है और उसके चलते हाँ पर भी के अंदर में सब कुछ चल रहे है यहाँ पर तो अभी यह पूलिटिकल पार्टी जाकर मिलेगी और देखेंगी क्या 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 सोलिक्शन निकाला जा सकता है तो एक टम बार-बार यहाँ पर आती है गुपकर तो इसको आप लोगो याद रखना है कोई confusion आप लोगे माइन में नहीं होना चाहिए basically हाँ पर इसके बारे में दो declaration आप लोगो देखने को मिलेंगे पहला declaration 4 अगस्ट 2019 मया जिसमें basically massive deployment जब किया गया security force का और यूरिस्ट को वहाँ से अटाया गया तो उसके ओपर discussion किया गया उसकी चलते हैं पर फिर दूसरा जो यह declaration आया यह बाइस अगस्ट को जब सब कुछ यहाँ पर प्लड़ दिया article 370 अटाया जिसे के साथ में सम्विधान खता एक normal state बना जिए country का तो गुपकर यह बात कर रहे हैं और यह गांधी जी का जो फिलोस्फियों फोलो कर रहे हैं यानिके जो नहीं कहते हैं कि non violence वाला फुंडा कि हम लोग अब यहाँ पर divide कर देगा अभी दो unit territory यहाँ पर बन गई जिससे आप लोग ने देखा तो अब union territory जब अलग अलग बन गई है तो अब यह भी देखना पड़ेगा है कैसे हाँ पर election conduct कराने है तो यह सारी चीज़े आप लोग यहाँ पर नजर आएगी तो इसी के चलते एक इसी से लेटर यहाँ पर news यहाँ पर यह बात किया रही है J&K के अंदर delimitation के बारे में तो delimitation commission यहाँ पर बना जाता है उसके चलते एक देखा जाता है कि किस area में कितनी population रहती है उस population में से कौन कौन सी constituency create कि जा सकती है जहाँ पर election को conduct कराया जा सके क्योंकि इस union territory के जाएगी जिसके पास में खुद की assembly होगी यहाँ पर आप लोगों इनकी खुद की विधान सभा देखने को मिलेगी जिसमें chief minister होंगे elected लोगों के द्वारे हाँ पर यह government आप लोगों को देखने को नज़र आएगी तो उसी के लिए ताकि आगे चलकर election conduct के यहाँ पर कराय जा सके तो delimitation commission यहाँ पर बनाया गया है उसी तरीके से क्या क्या चीज़े कि सेरे में कितनी constituency बनानी है assembly के लिए और parliament के लिए भी किसनी constituency को कैसे create करना है तो उसके बारे में हाँ पर यह बात करेगा अगर हम लोग present time पर बात करें हमारी country में जो लोग सभा की election के लिए जो सारी चीज़े हैं last time delimitation commission कब आये था इसके बारे में आप लोग को बताईए पहले आप लोग को से distance कर चुको आप लोग को थोड़े रिवजन भी हो जाएगा ठीक है रिजन ये चल रहा है कि जिस expectation के साथ में काम किया गया था वो fulfill नहीं हो पा रहा है medicine बोला गया था सबको लगा दी जाएगी अभी काफी कम जनता को हमारी medicine मिल पाईए अगर ध्यान से देखोगे तो 3.something के करीब I think जो है total medicine मिल पाईए 3.6% medicine हम लोग अभी population को fully vaccinate कर पाए यानि के हमारी country में अभी 3.3% जनता जो है वो fully vaccinate हो पाईए किसी को अभी एक dose मिला है और किसी को एक भी dose नहीं मिला है तो यहाँ पर मैं भी उस category में हो कि मैंने अभी कोई भी dose अभी नहीं देखने को मिला यानि के अभी मैं बिना dose के बैठा हूँ बाकि आप में से किस-क probability ज़्यादा है जिनकी age ज़्यादा है पहले उनको दवाईया मिल जाएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा तो उस तरीके से और आप लोग को सीच कीजएगा अगर आप लोग थोड़ा सा पैसा भी कमा रहे है ठिक ठाग अबना तो अपनी दवाई जो है प्राइबेट से इस्टिया यह फिली ज़्यादा मिला पर इस तरीके से काफी सारे फुली वेक्स्जिनेट कर रहे है और चैना आप लोग को नजर ही नहीं आएगा चायना कुछ डेटा बताया यह वहां कौन रहा है कौन जिंदा है दवाई दे भी रहे हैं नहीं दे रहे है एसी देट में जिसके बारे में कुछ बोलना भी सही नहीं रहेगा, मतलब कि पता नहीं क्या चल रहा है, कोरोना आया गया, कहां से निकला, कहां को गया, किस-किस को दवाई दी, कितने लोग मर गये, कुछ नहीं बादा है, तो इसलिके चलते भी बोला गया कि third wave आए, आप लोगों तयार रहना पड़ेगा, बोला कि आत्म संतुस्त नहीं हो, कि हां wave चली गई है, अभी third wave आ सकती है, तो central government ने बोला है, state government unit charities को, कि अपने हतियार लेकर तयार रहे है, यह important question जो यहाँ पर बन सकता है, वो यह हैं यहाँ पर, अगर कोई भी डॉक्टर के खिलाब कुछ करता है, किसी डॉक्टर को assault करता है, किसी डॉक्टर के खिलाब अभदर वेभार करता है, तो यहाँ पर अभी बोला गया, कि उनके खिलाब case register की जाएगा, किसके तैत epidemic disease, amendment जो act हैं आपर 2020, तो इसके तैत अगर कोई डॉक्टर के साथ में health, जो worker, professional के साथ में कुछ करता है, आप लोग ने देखा हुआ, कई बार यहाँ पर मारते पीटते हो, सारी हरकते देखने को मिली, तो उसको रोखने के लिए यह एक start यहाँ पर चीजे कियेगी है, एप्रिशेट करने लायक move हैं, आपर यह क्योंकि डोक्टर जो हैं, अगर उन्ही को हम लोग इस तरीके से treat करेंगे, तो इस बीमारी के साथ में कैसे लड़ेंगे, तो यह चीजे थोड़ी समझने पड़ेगी, नेस्ट जो न्यूज यहाँ पर निकल कर आ रही है, आसाम से, आसाम को अगर आप लोग मैप में देखना चाहते हैं, तो नोर्थिष्ट का हमारी country का एक राज़े हैं, आपर अरणोचल परदेश, नागलेंड, मनिपूर, मिजोरम, तिरपूरा, और यहाँ पर हो गया मेगाले, ठीक है, और यहाँ पर यह बेसिकली राज़े जो है, यह टच करते हुए, आप लोगो नज़र आएंगे आसाम को, इसी के साथ में आसाम को वेस्ट बंगाल भी टच करता है, यह याद रखना, ठीक है, कोशन बन जाता है, और इधर बात करिए, तो मैनमार के साथ में, मिजोरम, मनिपूर, और नागलेंड, और अरणोचल प्रदीश, चार राज़े टच करते हैं, क्योंकि मैनमार काफी जूँज में, याद रखेगा, आसाम के अंदर क्या क्या ज़रा है, पोपुलेशन को कंट्रोल करने की कोशिस की जा रही है, तो इसके चलते हैं, इनके द्वारा बोला गया है, कि आने वाले टाइम में हाँ पर, अभी जो फर्टिलेटी है, इसके दो बच्चे होगे, उनको ही आपर अलाओ किया जाएगा, इलेक्शन में वोट डालने के लिए, इलेक्शन में क्या कहते हैं, उसको इलेक्शन लडने के लिए बिसिकले ठीक है, जिनके दो बच्चे होगे, गोर्णन्ट जोब के लिए, आप लोगों को देखने को मिलेगा या civic जो बोड़ी है उनके लिए election जो लड़े जाते है पंचाथ के लिए election जो लड़े जाते है इससे यह रहेगा कम से कम उन लोगों के उपर अगर चीज़े implement हो जाती है जो हमारी country में जो basically election लड़ रहे है तो यहां फिर जनता के उपर भ population है state के अंदर में तो उनको भी हाँ पर basically इसको follow करना पड़ेगा तो उसके चलते हैं हाँ पर यह speed implementation की बात करें ताकि जनता को population को control किया जा सके ठीक है तो यहां पर यह एक funda है जिसके बारे में याद रखेगा आगे बात करते हैं यह काफी recently अभी news में रा जब West Bengal के और यहां पर organization के बारे में आप लोग से बात करूँगा जिसका नाम है National Human Right Commission अभी हुआ क्या है कोट के दौरे हैं हाँ पर basically इसको guide किया गया है कि आप लोग देखें कहां कहां पर क्या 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 दंगे फसाद देखने को मिले तो उसके चलते हैं हाँ पर National Human Right Commission को बोला गया सके 2006 में इसमें amendment किया गया अभी फिलाल अगर बात करें ये 25 वी साल गिरास के celebrate के गी 2018 में तो ये इसका headquarter New Delhi में आप लोग को देखने को मिलेगा अगर किसी के साथ में कुछ गलत हो रहा है किसी individual को मारा जा रहा है किसी के घर में किसी की death हो गी है उसको यहाँ पर compensation नी मिल जाता है और फिर उनको support करने की कोशिस की जाती है पर लेकिन ये एक ऐसा एक ऐसा आप लोग बोल सकते हैं हाती है हाती क्या बोलू सेर बोल लीजिए फिर आप लोग जो भी बोलिए जिसके दात नहीं है यानि कि एक तरीके से बिना एक पावर का है आपर ये recommendation दे सकता है ज यहाँ पर protection of human right को लेकर basically चीजे आगे बढ़ाएगी और फिर general assembly के द्वारा भी इसको support किया गया जो 1993 में तो हमारी country में 1993 में हाँ पर आप लोग नेसल human right commission देखने को मिला important बात जो आप लोगों से पूछी जा सकती है वो क्या है अभी इसके अंदर change किया गया काफी बड़ा जो कि आप लोगों से confusion में डाल सकता है पहले हाँ पर इसका chairman बनने के लिए retired chief justice of India होना चाहिए यानि कि इसका chairman वही बनेगा जो retired chief justice of India बनेगा ठीक होगा तो यहाँ पर यहाँ पर बन सकता है अगर chief justice of India available नहीं है तो आप लोगों इसके देख सकते हैं इस तरीके से भी हाँ पर काम चल सकता है ठीक है तो यह अभी change लाए गया इसके चलते है यह काफी लंबे समय से इसके बारे बात भी की जा रहते है कि हाँ इसा कोई change होना चाहिए ताकि कल को चल के जो situation है उसको थोड़ा सा normal किया जा सके तो यहाँ पर अभी इसके बारे में कुछ important बात है अगर मैं आप लोगों से और बात करूँ देखिए अगर यह काम करने का तरीका इसका अगर आप लोग देखेगा तो यहाँ पर यह अगर जनता में जिसे newspaper में या कोई TV चैन Commission है जैसे आप लोग ने देखा कि National Commission for Minority, National Commission for Scheduled Cast, National Commission for Scheduled Tribe और National Commission for Women तो चारो के चारो कमिशन के जो यहाँ पर chairperson होते हैं वो यहाँ पर ex-officio member होते हैं जैसे ही वो chairperson बन जाते हैं वो इसके ex-officio member बन जाते हैं हाँ ठीक है तो यह आप लोग यह आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा तो यह काफी important body है जो कई बार आप लोग को news में देखने को मलती है अगर selection committee की बात करें तो प्राइमिस्टर चेर परसन होते हैं speaker of log सभा, home minister, deputy chairman of Raj सभा और leader of opposition in both house ठीक है तो वो यहाँ पर इसको basically select करने का काम करते हैं तो यह क बात किजए उनके साथ कुछ गलत होता है तो उसको रोखने की एक कोसिस करती है इसमें जो tenure है वो कितना होता है यह आप लोग बताईए इनके जो member है और जो इसके जो chair person है यह आप लोग के लिए question है ओके आईए अब आगे चलते है next news के और next news निकल कर आ रही है ब्रह्मपुत्रा river के बारे बात की जा रही है गोवाहटी के अंदर basically तो यहाँ पर अभी देखने को मिला जो मौन सुना रहा है न तो उसके चलते आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ठीक है अगर इसको मैं आप लोग थोड़ा सा यहाँ पर एक particular की बात करता है maximum कई सारे project बनाने की बात कर रहे है इसी मनाता है कि हाँ पर इंडिया के अंदर जो पानी का flow है वो काफी कम हो जाएगा यह ब्रह्मपुत्रा river यह तिबबत के अंदर यारलंग जैंकपो यह फिर सैंकपो के नाम से जान जाती है पर लेकिन जैसे ही यह entry करती यह बंगलादेश के अंदर इसको जमना बोल देते हैं यमुना अलग है जमुना अलग है दोनों में difference समझेगा जमना हलागी कई जगे यमुना को भी जमना बोल देते हैं हमारी country भी ठीक है इसी तरीके से गंगा जो है वो यहां से चलती है इंडिया से और फिर जाकर जब बेसिकली कहां पर यह जाकर गिरते हैं दो रिवर में डिवाइड हो जाती है हुगली चली जाती है वेस्ट बंगल के अंदर और जब यहां पर यह जाती है बंगलादेश के अंदर तो इसको पदमा बोल देते हैं जब जाकर यहां पर मिलकर फिर आगे गिरते हैं तो इसको मेगना का नाम दे देते हैं, तो ये इसी river system के बारे में हाँ पर बात की जा रही है तो इसको आप लोग समझ सकते हैं कई बार आप लोगों से जो geography के point of sight से question पूछ लाते हैं, तो confusion नहीं होना चाहिए, अभी एक काफी काफी बड़ी news सामने निकल कर रही हैं, कि Swiss bank, जो कि हाँ पर, जो विदेसी bank हैं, आपर black money देखने को मलती हैं, तो बोला जाला है कि हाँ पर 20,000 क्रोड के करीब यहाँ पर यह black money देखने को मल रही है, तो बढ़ गई है पर central government ने बोला है कि कोई भी rise नहीं हुआ है, यह जो news है यह सही नहीं है, उसके अंदर जो है जो black money है, वो एक तरी से कम हुई है black money का मतलब क्या होता है, आप लोग ने देखा होगा कि कई सारे लोग काफी सारे पैसा कमाते हैं, पर लेकिन tax नहीं देना पड़े, यानि कि अगर मालीजे आप लोग कोई पास अच्छा खासा पैसा है, क्रोडो में property है, तो अगर आपका income जो है क्रोडो में हो रही है तो 30% करीब आप लोग को tax देना पड़ेगा यानि कि अगर आपके income जो एक करोड है मालीजे, इस तरीके से बोलू तो 30 लांक आप लोग को tax देना पड़ेगा 30 लांक काफी बड़ी रकम होगी, अगर बोलू 100 रुपे income है, उसका 30% बोलू तो 30 रुपे देना पड़ेगा, लगे चलो कुछ नहीं पर लेकिन जब ये करोड हो गया, मालीजे आप पर 100 करोड हो गये, तो 30 करोड आप लोग को देना पड़ेगा, इस तरीके से आप लोग understand कर सकते हैं तो यहां से काफी सारा money जाता है टेक्स की form में, तो लोग क्या करते हैं इस टेक्स को बचाने के लिए, वो अपना profit नहीं दिखाते हैं और उसको चोरी करकर basically बहार बैंकों में रख देते हैं जिससे कि आपर उसके उपर tax pay नहीं करना पड़े तो इसके चलते हैं हाँ पर इसके बारे में आप लोग समझ सकते हैं नहीं कि इनके दोरा दोर दोर कर इत्यास लिए और इनके ओपर जो movie भी बनाई और ये twitter पर कभी trend भी किया कुछ time के लिए आपर कि भारत रतन मिलना चाहिए मिलका सिंग जीगो, मैंने भी इसके ओपर एक video बनाई अपनी जिंदगी में, वो उनको कम से कम appreciate जो कर लिये society उसको देख कर जाए अब मरने के बाद में उनको recognize के जा रहा है, चले सही है recognize के जा रहा है कोई दिक्कत नहीं है पर लेकिन जिंदा रहने के बाद में उसकी value जा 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 रहेगी आप लोगी क्या रहा है, अभी हमारी country में कई बार ध्यांचन सहाब को भारत रतन देने की बात की जाती है एक महान personality, उनको बहुत पहले भारत रतन मिलना चाहता, अब तक उनको नहीं मिला तो यह ऐसी चीज़े हैं, कुछ हैं चीज़े, कई बार politics के, कई बार भारत रतन और यह सारे award होते है इनके नाम पर भी politics खेली जाती है, चलो उसको दे देते हैं, ठीक है तो वो सारी चीज़े देखने को मिलेगी, तो मुझे लगता है कि ध्यान चंद साब को मिलना चाहिए और Milka Singh जी को भी मिलना चाहिए, आप लोगी क्या रहे है, आप लोग अपनी राय बता सकते है अगर लगता है, तो कहीं भी आप लोग अगर लिखना हो, ट्विट करना हो, किसी भी social media handle पर आप लोग को डालना हो तो भारत रतन for Milka Singh, तो आप लोग ये hashtag यूज कर सकते हैं, ताकि recognize किया जाए और कम से कम, मनो प्रांत और कम से कम एक personality को recognize के जाए, अब तक तो यहाँ पर चीज़े recognize नहीं कीगी पर लेकिन फिर भी तसलिए देने वाली बात हो जाती है यार, वरना पहले ही मिलनी चाहिए यह सार चीज़े आगे बात करें, यह आप लोगों से question पुछा सकता है, exam में और राइस्थान से अगर आते हैं, तो आप लोगे लिए और भी important है और woman empowerment के बारे बात करें तो woman सामने निकल कर आ रही है, इसलिए और भी जदे important हो गया बात क्या की जा रही है, हरित मातर भूमी, यानि के जो जमीन है, उसको हरित बनाने की बात की जा रही है, इनके ग्रीन बनाने की बात की जा रही है तो इसके चलते इनके द्वारा जो World Day to Compact Day Certification यानि के जो मुरुष्थली करण है उसको रोकने की बात इनके द्वारा कीगी तो उसके चलते पेड़ पोधे हाँ पर लगाय जा रहे हैं तो यह जो पेड़ पोधे लगाने की बात कीगी तो यहाँ पर इनके द्वारा 5,500 के करीब या लगाय पर पेड़ लगाने की बात कीगी जिसके चलते है राजिस्थान में जो है पेड़ लगाने से काफी ज़ए फाइदा देखने को मिलेगा उसको हरित एरिया बनाने की कोशिस की जारी है तो आप लोग उसे हाँ पर कोश्चन भी पूछा जासकता है इसके बारे में कि किस राज्य की हैं आपर ये हरित्त मात्र बूहमी जो की ग्रीन करने की कोशिस की जारी है लेंड को तो आप लोग राजस्थान से आते हैं तो आप लोग के लिए और भी इंपोर्टेंट यहां पर हो जाता है तो यह राजस्थान का जो चुड़ डिस्टी के उसमें आप लोग को देखने को मिलेगा तारा नगर वाले एरिया में अभी हाँ पर यूएन अवोर्ट के बारे बात करें तो किसके अजस्था में सारे पेड़ लगाएगे तो याद रखेगा शाम सुंदर जो जैनी है इनको याद रखेगा इनको रिसेंटली अभी इसी साल जो है अभी हाँ पर लैंड फोर लाइफ जो अवोर्ड दिया गया था हमारी जो नैनो मैगजीन वाली वीडियो आती है उसके अंदर में तो यह जो है इसके अंदर हम लोग ने देखा था वल्ल्ड डे टू कमबैक्ट डेजर्टिफिकेशन यानिके जो ड्रोथ है मुरुस्तिली करण है उसको रोगने की बात कि जाती है यानिके ऐसी जमीन जमीन ऐसी होनी चाहिए तो ही यहाँ पर प्रत्यू के लिए अच्छी है यहाँ पर यह और इसकी जो थीम है बेसिकली है रिस्ट रिस्टोरेशन लैंड और रिकवरी तो यह थीम है इसको तो कम से कम याद रखिएगा आप लोग आर एल आर करके पर लेकिन इसमें यह भी एड कर सकते हैं यहाँ पर बात की जा रही है वी बिल्ड बैक बैटर विध हैल्दी लैंड ठीक है तो पूरी थीम ही है वैसे आप लोग यह भी याद रखिए तो कोई दिक्कत नहीं है तो यह 17th of June को celebrate कियाता है ताकि अगर सूखा कहीं पढ़ गया है मुरुस्थली करन कह पर होगी है तो उसके बारें बात की जा सके हैं और कुछ मैथन खोजे जा सके हैं कि इसको कम कैसे करना है क्योंकि अगर जमीन ऐसी होनी स्टार्ट होगी तो उस पर खेत खलियान नहीं रहेंगे वहाँ पर हम लोग अपना जो basically अगरी कल्चर नहीं कर पाएंगे तो कैसे का है अगर आप लोग पेड लगाते हैं कहीं पर भी आप लोग को लगते हैं आप लोग को नहीं पेड लगा है तो हैस्टेक slv army planting tree ये भी आप लोग हैस्टेक यूज कर सकते हैं क्योंकि अभी फिलाल ये एक तरीके से जो अभी जो मोसम चल रहा है जैसे जून जुलाई अग विलेगा, यह मोंसून का पीड़ है, अगर पेड लगा कर आप लोग छोड भी देंगे, अगर पानी भी नहीं देंगे तो आप लोग को पता है अभी भी मोर्णिंग में बहर बारी सो रही है, ठीक है, तो आप लोग को देखने को मिलेगा कि काफी हद तक पेड जो हैं वो अगर आप लोग ऐसा कुछ करते हैं तो मुझे tag कीजेगा add the rate वीर तालियान पर जहाँ भी आप लोग करते हैं फिर मैं उसको story में या फिर twitter पर फिलेट में या फिर instagram पर story में share करूँगा ताकि जादे से जादे awareness हम लोग और फैला सकें जो कि आप लोग देख सकते हैं तो यह से लेटर भी आप लोग लिखने को है जाए थोड़ा सा याद रखेगा आगे बढ़ते हैं अब लहाँ पिया यह आप लोग को देखने को मिलेगा जब यहाँ पर रक्सा करने वाला भक्सक बन जाएगा तो कैसे काम चलेगा एक कॉंस्टेबल साब थे हाँ पर उनके द्वारा क्या किया गया एक पर्टिवल थर्डी फाइव एर ओल्ड कैप ड्राइवर थे उनकी जान ले ले लेगी कार चलाते हुए सराप पीकर उनको ठोक दिया जाकर ठीक है तो ऐसी दुरहटना अगर सराप पीनी नहीं है पहले तो क्योंकि उल्लेडी बहुत बरबाद उल्लेडी लोगों को ए ले लेहं था पर तो यहां बैट रहा है बाहर वरणक ही नाली में गिरे फिरेंगे कुछ और चीज़े देखने को मिलेगी तो यह सारी चीज़े हैं जो सही नहीं लगती है आगे बात करें तो यहाँ पर बात की जा रही है डेली को एक बहुत शांदार तरीके से डेलॉप करने की बात की जा रही है तो master plan जो डेली है master plan for डेली यह है 2041 तो 2041 तक डेली में क्या क्या होगा तो यहाँ पर बात की जा रही है कैसारी चीज़ों की एक तो सबसे important बात यहाँ पर यहाँ भी मैंने आप लोग से डिस्केस के जा रही है 24 by 7 डेली को open करने की बात की जा रही है ताकि डेली में रात ही नहों completely हाँ पर चीज़े चलती रहे है इसे ही के साथ में हाँ पर कोशिस की जा रही है कि आने वाले टाइम में जो environment के point of से ध्यान रखा जाए काफी अच्छे से अभी बात की जारी है कि cycling वगेरा या फिर किसी को पैदल चलना है तो उसके लिए भी network यहाँ पर त्यार किया जाएगा आने वाले टाइम में यानि कि पूरा development इस तरीके से लेकर चलना है कि आगे चलकर फिर से कोई pandemic आता है तो लोग work from home कर सकें तो उसके लिए पूरी facility आप लोग को देखने को मिलेगी तो काफी अच्छे से develop करने की courses की जारी है तो यह अभी प्लान यहाँ पर निकल कर रहा है हाला कि अभी DDA की दौरा इसको approval नहीं मिला है तो देखते हैं फिर आगे कैसे चीज़े बढ़ पाती है इस प्लान को लेकर कैसे आगे चल पाती है बाकी काफी कुछ रहेगा कि कैसे जो manage करना है जो वेस्ट वगरा निकल के आता है पानी को कैसे सही तरीके से लेकर चलना है तो बहुत सारा ऐसा मुद्धर रहेगा कि एक सही तरीके से develop के जाएगा अब कितना हो पाता है कतनी और करनी में फर्क कितना देखने को मिलेगा तो बाद में आगे पता चलेगा अब यहाँ पर बात करते है National Green Tribunal के दौरा बोला गया है नजफगड जो लेक है नजफगड लेक यहाँ पर टहली के अंदर आप लोग को यह देखने को मिलेगी तो कई बार कई सारी लेक के नाम देते हैं और पूछ ले आते हैं तो pollution की वे से हाँ पर ये news में आ गई है भी एक और है National Green Tribunal के द्वारा यहाँ पर बात किजा रही है Meka Dato Project के बारे में तो पहले National Green Tribunal के बारे में थोड़ी बात कर लेता हूँ रहते हैं कि 6 महीने के अंदर-अंदर केस को निपटा दी जाए ताकि चीजे आगे बढ़ सके तो National Green Tribunal हमारी कंट्री में एक statutory body है NGT जो की एक act आय था 2010 में जिसके द्वारे इसको बनाया गया था यह जो body है यहाँ पर हमारी कंट्री में बेसिकल अगर आप लोग बोले कि कौन से आर्टिकल के दहत निकल के आती है तो जब पार्ट थर्ड में आप लोग जाएंगे तो आप लोग को fundamental right देखने को मिलेंगे इसमें आर्टिकल बारे से लेकर आर्टिकल 35 तक है तो इसमें से आर्टिकल 21 जो है वो NGT के बारे बात कर रहे है और ये question जो है ये कई सारे exam हो में repeatedly question ये पूछा गया है यानि के कौन से आर्टिकल से NGT निकल कर आता है कई बार आप लोग को आर्टिकल देदेंगे कई बार पार्ट पूछ लें कौन से पार्ट से NGT निकल कर आता है ठीक है आप लोगों बोल देंगे कि protection of the light and liberty फिर दूसरा को ये article देदेंगी तो उसके बारे बोल देंगे तो ऐसे भी direct question पूछ आ सकते है तो ये healthy environment के बारे बात करते है तो life and liberty तो तब ही रहेगे न जब environment अच्छ रहेगा पता चला वैसे ही pollution की वैसे मर गया दे लोग तो वो वाली चीज़ें नहीं होने चाहिए तो यहां से निकल कर आता है पर लेकिन हमारी country में कहा से है UN ये निकल कर इसके बारे में NGT के बारे में अगर आप लोगों से कोई बात करें तो इसके बारे में आप लोगों से अगर कोई बात करें तो यहां पर आप लोग देखेगा कि UN की जो conference थी environment और जो development से लिटर ठीक है तो उससे यहां पर निकल गया UN conference on environment and development तो 1992 में ये conference हुई थी ठीक है जहां से ये निकाल कर लेकर आया सबसे पहले ये बनाए गया था Australia और New Zealand के द्वारा और इसके बाद में हमारी country जो थी वर्ल्ड में वो तीसे नंबर की country बन गयी थी ये NGT को बनाने वाली NGT की जो principal branch है वो आप लोगो New Delhi में देखने को मिलेगी इसका जो headquarter बोल सकते है बाकी आप लोगो पूने वेस्ट में भोपाल सेंटर में और चन्नेई जो साउत में और कोलकता इस्ट में तो ये इसकी अलग-अलग बनाच आप लोगे हाँ पर नजर आए जाएगी अभी फिलाल अगर NGT के बारे बात करते हैं आप लोगो बताने है तो ये कुछ बेसिक चीज़े है इसके दोरह जो काम क्याता है वो natural justice के concept पर काम क्याता है natural justice का concept क्या होता है देखे आज की date में अगर कोई case आप लोगो solve करना है तो court में जाएगे तो court के इसाथ से से जाएगा पर लेकिन अगर यहाँ पर आप लोगो solve करना है तो court के इसाथ से नहीं हाँ आप यहनि कि आप लोगो natural justice यहनि कि ऐसा नहीं कि जैसे कि CCP जैनि कि criminal of court प्रोचेजर हैं यहाँ पर ठीक है तो वो follow करना है तो आप लोगो criminal of court प्रोचेजर follow नहीं करना है जो 908 का है आप 1908 का आप लोगो natural justice का concept follow करने है natural justice का मतलब यह होता है एक तो बिना सुने आप लोग reason नहीं देंगे कोई अगर guilty है तो उसकी सुने यह बात ठीक है दूसरा यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर अपने ही case में खुछ जज नहीं होंगे यहाँ पता चला case भी आपके ऊपर चल रहा है और judge भी आप लोगी बने बैठे हैं तो वो चीज़े नहीं होंगी तो यह सारे concept NGT के बारे में question यह सारे जो मैंने बताएं अगर आप लोग पुराने paper उठागर देखोगे तो सारे कभी ने कभी किसने किसी तरीके से question पूछे जा चुके है तो 5-6-7 question मैंने आप लोगे हाँ पर cover कर दिये जो कि exam में आप लोगे उसे पूछे जा सकते हैं तो यह तो हो गया NGT के बारे में अब मेका दातू प्रोजेक्ट के बारे बात करते हैं जो काफी ज़यते news में है पहले है कहाँ पर यह उपर हो गया करनाटका और नीचे हो गया तमिलाडू तो करनाटका आप लोगों को देखने को मिलेगा बिसे की border के पास में मेका दातू यह जो प्रोजेक्ट हैं आपर इसके चलते क्या चकर चल रहे है तमिलाडू यह बोल रहे हैं यह प्रोजेक्ट नहीं चलना चाहिए यह illegal तरीके से आपर काम कहज़ रहे है जबकि बोला गया था Supreme Court का जो डिजना है तमिलाडू को मिलता है 404 जो basically million cubic foot water मिलता है फिर यहाँ पर 244 मिलता है किसको करनाटका को 30 मिलता है यहाँ पर केला को और 7 मिलता है पुदिचेरी को तो केला और पुदिचेरी का तो सेम रहा पर change किया गया है करनाटका के अंदर और तमिलाड़ के अंदर तो यहाँ पर तमिलाड़ को कुछ पानी निकाल कर करनाटका को दे दिया गया और ज़ाद है reason क्या था? कि Bengaluru जो यहाँ पर basically करनाटका के अंदर capital है वो एक IT hub है वहाँ पानी की requirement काफी ज़याद होती है और हुआ पर लेक भी जो है वो कई वार उनमें आग लगती ही पाय जाती है पॉलिशन की वे से तो पानी की requirement के जहान में रखते हैं हाँ पानी दिया गया पर लेकिन बात ये रहती है दिक्कत ये रहती है कि हाँ पर जो सारा system जो भी change करना है तो उसके लिए वोटर कमिशन की जो बोड़ी बना रखी है उससे हिसाब से काम करना चाहिए पर लेकिन चल नहीं पाता है करनाट का भी हाँ पर डेम बनाने की बात करा है प्रोपर किलेरेंस भी नहीं लिया गया तो इसके चलते केस सामने निकल करा है तो मेका दातू प्रोजेक्ट के बारे में अगर कोई आप लोगों से पूछ ले तो अब आप लोगों कन्फ्यूजिया आना नहीं है सारी डिटेल में ना आप लोगों को बता दी आए अब आगे बढ़ते हैं बात की जारी है इंडियन एर फॉर्स के बारे में तो हमारी कंट्री में एर फॉर्स की जो चीप है यहांपर RKS, बदूरिया इनके द्वारा बोला गया है कि हमारी जो फॉर्स है वो तयार है टैकल करने के लिए चायना को या फिर परोजिदेस पाकिस्तान को हमारी country में अभी रेफैल वगरा include किएगे तो उसके चलते हमारी एरफोर्स जो है वो और ज़्यदे ताकतवर हो गई है यह सारी जो बात की जारी है यहाँ पर ठीक है तो यह बात की जारी है दुन्दिगल जो basically हैदराबाद के अंदर जो एरफोर्स स्टाप कोन है यह आप लोग बते जोगी पहली बार हमारी country पोस्ट क्रियेट की गई अभी बोला यह जा रहा है कि तीनों को मिलाकर है यहाँ पर जो लोजिस्टिक है वो एक जगह लाए जाएगा यानि कि मालीजे जो हवाई जहाज वाला काम है ठीक है अगर कोई ऐसा काम है एन के एक तरीके से अलग-अलग resources यूज़ने करके मालीजे एक तरीके से आप लोग यह समझेए अब आज की डेट में घर में पांच फोन है ठीक है पांच फोन है और सब के पास में इंटरनेट का डेटा अलग-अलग से डलता है मालीजे 3 महीने का डलवाते हैं तो उस वाई-फाई से सब का काम चल जाए आरामसे तो वो ज़्यादे बेठ रहेगा और यहाँपर कोई सस्तर सा रिचरज करा लिजे तो ये भी एक ऑलनेटिव तरीका हो जाता है तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं पर लेकिन हाँ यह कि बाहर जाएंगे तो requirement पड़ेगी तो उसी के हिसाब से कोई छोटा मोटा recharge करा लिया जाए तो घर में अगर सब ही internet यूज़ करने वाले हैं तो यह एक अच्छा solution हो सकता है यहाँ पर यह इसी तरीके से अलग-अलग जो है उसी को resources को repeatedly अगर इस तरीके से देखा जाए कि वही काम Air Force कर रही है वही आर्मी कर रही है वही निवी कर रही है तो उसको repeatedly को हटा कर क्यों ना एक ही में डाल दे जाए ठीक है तो यह कुछ बात है बाकी अभी फिलाल बात की जारी संगाई Corporation Organization की मिटिंग में बारे में तो दुसानबे के अंदर यहनके जो तजागिस्तान के अंदर यह होने वाली है तो इसमें हमारी कंट्री की साइड से जो अजीर डोबाल जो है सुपरमेन है इंडिया के संगाई Corporation को जोइन किया गया कजागिस्तान अस्थाना के अंदर जब मिटिंग हो रहे थी संगाई Corporation Organization की तो तब दोनों के द्वारा जोइन किया गया तो अब 8 मेंबर इसके अंदर यहाँ पर हो चुके है ठीक है पहले हाँ पर कौन-कौन आप लोग को देखने को मिलेगे तो इस Organization की मिटिंग हो रही है तो इंडिया के जो Superman है वो यहाँ पर participate करने जा रहे है तो इसकी वेसे इन्यूज में आ गया है बाकी यहाँ पर West Bengal के अंदर असक सी जो चल रही है काफी लंबे समय से तो Governor को यहाँ से हटाने की बात की जा रही है तो Governor जो है यहाँ पर जगदीप जो धनकर है तो उनको हटाने के लिए West Bengal की Chief Minister कई बार बोली चुके हैं अभी हाँ पर जो Left है और जो Congress है वो भी साथ में आ गए है कि हाँ पर इनको हटाए जाए यानिके गवर्मेंट के साथ में और भी कई सारे लोग परेसान है आपर इनसे यह माना जाता है कि हाँ पर यह elected government से उपर उठकर अपने आपको दिखाते हैं कि हाँ मैं हूँ जो कुछ भी हूँ ने रिकेते जैसे अरुए जरिवाद साहब कडायल होगे दिल्ली के मालिक हम है ठीक है तो ममता में जी जी बोलती है वेस्ट बंगाल के मालिक हम है यह governor के भी बीच में अडा रहे हो तो वही चीज़े चलती रहती है उत्तर पर देश के अंदर यह election की त्यारी कर चुकी है अगर आप लोग IS officer बन जाते हैं तो आप लोग के पास में चान से आगे चलकर आप लोग election में भी participate कर सकते हैं politics में entry कर सकते हैं जैसे कभिल सिब्बल साब होगे बहुत सारे ऐसे देखने को मिलेंगे जो हमारी country में पुराने जो civil servant है आज के डिमे politics में है तो अगर चाते हैं आप लोग politics में जाना अगर देश के लिए कुछ अच्छा करना चाते हैं और होने भी चाते हैं हाँ पर पड़े लिखे इंसान होने चाहिए यार पड़े लिखे इंसान रहेंगे तभी तो उस थैम पूने उनके साथ था हैं, फिर प्रमीस्टह बन गए, फिर उनके साथ रहे तो लगबो बीस सालों तक इनके द्वरा उनके साथ में काम किया गया है क्यों ये बाते बता आ रहा हुँ? क्योंकि 80 अकेली सीट लोग सभा की उत्तर प्रदेस से निकल कराती है तो जिधर उत्तर प्रदेस बैठ गया वही पॉलिटिकल पार्टी जीज़ जाएगी राजसभा की कितनी सीट है उत्तर प्रदेस में बताई है तो जरा और अपने अपने राज्या में आप लोग को पता होना चाहिए ठीक है तो यहाँ पर राहूल गांटी जी के बारे बात कियाए हलाग कि एक्जाम के लिए कुछ भी इंपोर्टेंस इसकी नहीं है पर हाँ यह बात में आप लोग को बताना चाहता हूँ एक बात अगर आप लोग देख पाएंगी हाँ पर बंदा कुछ हो चाहे ना हो जो भी आप लोग बोलें मैं लिए कई सारे लोग कोई पपू बोलता है कोई कुछ बोलता है वो एक अलग इमेज की डेट कर रखी है लेकिन एक चीज आप लोग को देखने को मिलेगी 55 साल के हो गए है भाई साब लेकिन लगते नहीं है ठीक है तो अपने आपको फिर भी मेंटेन और फिट किये हो हैं तो यह आप लोग सीख सकते हैं आपर अपनी हेल्थ का ध्यान लखें ताकि आप लोग बड़ी एज होने के बाद में भी अपनी एज छोड़ी दिखा पा रहे हैं तो एक तरीके से यह है कि आप लोग अपनी इस पर हेल्थ पर ध्यान दे रहे हैं ब्लेक बेल्ट है यह माना जाता है तो एक तरीके से वो एक अलग बात है कि प्लिटिक्स में केरियर नहीं चलबा रहे है पलेकिन परसनल लाइप में फिट है इंसान तो उससे आप लोग कुछ नहीं कुछ सीख सकते हैं मोधी जी को देखें उन्होंने भी अपनी पिक्चर सेयर की थी वीडियो सेयर की थी योगा करते हैं इस एज में भी आकर अच्छे से तो आप लोग भी अपनी हेल्थ का जहां जरूर रहे कि थोड़ा टाइम तो जरूर दीजिए तो आगे चल कर क्या कंडिशन होगी क्या इरान नुकलर डील जो है वो आगे सकसित हो पाएगी तो इसके ओपर एक कोशन माग लगता हुआ आगे नजर आएगा अब देखते हैं सोलुशन निकलता है फिर ने निकलता है आप लोगी क्या रहे है आप लोग जुरू आइवरी कोस्ट हो गए यहां पर और यहां पर लाइबिरिया तो यहां पर देखने को मिलेगा तो यहां पर इबोला आउट ब्रेक जो हुआ था और वो खतम हो चुका है यह खुद वर्ड हैल्ट और गेंशन के द्वारा बोला गया है ठीक है तो इबोला की वज़े से हम लोग बोलते हैं हमारी कंट्र में काफी लार्जी स्केल पर देखने को मिला था डेल्टा वैरियंट जिसको बी वन सिक्स वन सेवन टू अभी हां पर इसका एक नया वर्जन आ गया है बी वन सिक्स वन सेवन टू यहां पर वन एक और एडज उर गया है इसको यहां पर ड यहां से पता चलता है कि किस तरीके से कोरोना वाइरस के जिनोम सिक्वेंसिंग बन रहे हैं, तो अराउंड 28,000 कोरोना वाइरस के जिनोम सिक्वेंसिंग है, यहां पर आउट ओफ इंडिया अब तक आप लोगो देखने को मिलें, कई सारे एरिया में अलग-लग यहां लगें, तो यह कोरोना अपने लेवल के इसाब से अपने आपको म्युटेट करता हुए नजर आ रहा है, ठीक है, तो हैनिक कहने का मतलब मतलब यहां कि कोरोना अपने हिसाब से अपना आपको चेंज कर रहा है, तो इसजी के बारे में हां पर यह information थी, ठीक है, तो य में से कितना आप लोग greatest lecture को देगे अगर feedback में आप लोगों से पूछू अगर time मिले तो किसी को जुरूर पढ़ाईएगा आप लोग को मन को जो सांति मिलेगी वो किसी चीज के साथ में आप लोग compare नहीं कर पाएंगे बागी PDF अगर डाउनलोड करने हैं तो यहां से जाकर डाउनलोड कर लेना सारी चीज़े इखट्टी आप लोग यहां पर मिल जाती है और यहां पर भी आप लोग connect हो सकते हैं तो next lecture मिलता हूं बढ़ो को नमस्ते छोड़ो को प्यार ठोड़ी सी life enjoy कर आप तब तक के लिए जैहिन